दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अताकी माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगाँ कुछ काम में लगाँ दूसरा पित का हिस्सा पित का हिस्से बहुत क्लीर है एकदम स्ट्रेट फॉरवरड है कि घी जादा खाएंगे पित का हमेशा सम रहेगा और जदा घी खाने का आप सोचो कितनी सरल है, बस हमें अपनी जीवन शैली में थोड़ा बदलाओ करना है, जीवन शैली में बदलाओ से पहले मन में संकल्प लेना है कि जी हम तो ऐसे ही चलेगे, दुनिया जिदर जाये जाये हमें उससे मतलब नहीं हम तो ऐसे चलेगे, तो ये तीन चीजें अग इनों समभाग में रहें तो अच्छा होता है और कौन-कौन सी चीज़े हैं तो बागवटी जी कहते हैं रसोई के बाहर जाने की जरूरती नहीं सब वहीं है बागवटी जी ने एक सूत्र लिखा है दुनिया का सबसे बड़ा औशदी केंद्र हमारा रसोई घर है सबसे और शदी का अंतर मालूम है ये मसाला तो शब्द ही भारत का नहीं है पहले तो ये बता दूँ ये अर्बिक शब्द है फारसी से अर्भी में आया अर्भी से हमारे घुज गया हिंदी में और जगे जगे घुज गया ये विदेशी आये तो ये शब्द भी आया हिंदुस् जिके पहले एक भी जगे किसी भी शास्त्र में मसाला नहीं है चरक सहिता पढ़ी मैंने कहीं भी मसाला नहीं है उसमें सुशृत में कहीं मसाला नहीं है बागवटकी कहीं मसाला नहीं है पुराने जितने लेखक हुए है न दस्वी शतावदी के पहले के कहीं भी किसी ने मसाल ये शब्द का इस्तेमाल ही नहीं किया हर जगे है तो आउशदी है आउशदी जीरा आउशदी धनिया आउशदी ये आउशदी के रूप में है तो इनकी जो प्रापरटीज हैं रसोई घर की आउशदीयों की ये सब आपके चिकित्सा के लिए हैं अब मुझे समझ में आता है कि हमारे पुराने जमाने की माताएं वहने जो हमारी दादी हैं नानी हैं उन्होंने अपनी अपनी बेटियों को जो कुछ सिखाया सबजी बनाना तो क्या-क्या डालना जीरा चाहिए धनिया चाहिए हीन चाहिए मात्रा कितनी-कितनी चाहिए वो स सुबह सुबह, दुपहर को पित जादा होता है, शाम को कफ जादा होता है, तो ये पूरे 24 गंटे में उपर नीचे होता रहता है, तो 24 गंटे में जो बात पित कफ उपर नीचे होता रहता है, तो सबजियों में उसी के हिसाब से औशदिया डाली जाती है, जैसे दुपहर की सबजी बने दुपहर की तो मेरी दादी को मैंने देखा था कि दुपहर की सबजी बनाएगी तो अजवाइन जरूर डालेगी उसमें और वो ही सबजी रात को बनाती थी तो अजवाइन नहीं डालती थी तो एक दिन मैंने दादी से पूछा कि यही सबजी दुपहर को मैंने खाई तो इसमें अजवाइन थी, शाम को खाई तो नहीं क्यों तो उसने उत्तर तो नहीं दिया, तो उसने का मेरी माने ऐसा सिखाया बस बात खतम हो गई अब उस समय मैं भी मान लिया कि ठीक है उसकी माने सिखाया अब जब मैंने काम शुरू किया ये चिकितसा पर, तब मेरे समझ में आया कि अजवाइन जो है, पित नाशक है घी के बाद, देशी गाय के घी के बाद, जो सबसे ज़्यादा पित नाशक दूसरी कोई चीज है तो वो अजवाइन है और दुपहर को पित बढ़ता है, आप जानते हैं, और वो स्वावाविक है क्योंकि खाना खाने के लिए पित बढ़त नहीं चाहिए तो उस समय अजवाइन डाली जाती है सबजी में, क्योंकि दुपहर को ही शरीर को अजवाइन की जरूरत होती है पित्त को संपे लाने के लिए तो भारत में ज़्यादा तर माताएं बहने ये बात जानती है कि दुपहर की सबजी में अजवाइन चाहिए दुपहर का दही है ना दही का मठा उसमें भी अजवाइन का बगार लगता है दुपहर की जितनी भी चीजें है ज़्यादा तर अजवाइन ग्रस्त होती है या अजवाइन से बनती है क्योंकि पित्त को संपे रखना है तो आप सोचो जो लोग ये कर रहे हैं वो बिना कहे कितना बड़ा काम कर रहे हैं हमने उसका वैलिवेशन नहीं किया ये हमारी मूर्ख था हमारे याँ तो एक बहुत बड़ा दुश्करम इस देश में हुआ है अंग्रेजों के हम गुलाम हो गए तो सब कुछ हम भूल गए अपनी चीज़ है अंग्रेजों ने जो सिखाया वो ही हमें याद है तो हम GDP का कैलकुलेशन करते हैं जीडीपी निकलता है इस देश का तो मैंने बहुत बार इस देश के अर्थशास्तरियों से पूछा कि जीडीपी में आप विचित्र विचित्र कैलकुलेशन करते हैं जैसे भारत की पुलिस है उस पर जो खर्चा हो रहा है वो जीडीपी का हिस्सा है अगर चोhrlichya बढ़ी डकैतीया बढ़ी तो पुलिस का खर्च बढ़ेगा तो जीडीपी बढ़ेगा और प्रदान मंतरी चाती ठोक करेगा मेरे जमाने में जीडीपी 10 परसेंट से उपर बढ़ गया So what? पुलिस का खर्च बढ़ गया माने चोरियां बढ़ गई, डकेतियां बढ़ गई, अत्या चार बढ़ गई, अना चार बढ़ गई, तो GDP बढ़ गया, तो क्या बड़ी बात है? तो हमारे जो GDP के calculation है बड़े विच्चित रहें इसमें चोरी हो डकेती हो लूट मारी हो तो GDP बढ़ेगा लेकिन माताएं बहने घर में जो करती रहती है वो GDP में है यही नहीं calculation ही नहीं है उसका बारत सरकार कोई calculation नहीं करती कि किसी माने एक किलो पापड़ बना दिये तो GDP बढ़ा के नहीं तो कहते हैं जी मालूम नहीं बढ़ा के नहीं बढ़ा क्योंकि calculation नहीं है किसी माने दाल की बढ़ी बना दी पाँच किलो दाल की तो GDP बढ़ा के नहीं बना आप का मन क्या कहता है बुद्धी क्या कहती है बढ़ा के नहीं बढ़ा किसी ने बड़ी बना दी किसी ने पापड बना दिये किसी ने कुछ बना दिया किसी ने गोंद के लड़ू बना दिये किसी ने मावे का कुछ बना दिया तो GDP तो बढ़ी रहा है लेकिन हम calculate नहीं कर रहे हैं आपको मालूम है, 2000 साल यूरोप में महिलाओं को पुर्षों से हमेशा कम वेतन मिलता रहा, और आज भी है यह, कई देशों के, वो मानते ही नहीं कि इनका कोई काम काम है, क्यों? वो महिलाओं में आत्मा नहीं मानते, हाँ, यूरोप का सबसे बड़ा दार्शनिक है, प्लेटो वो कहता है कि इस्त्रियों में आत्मा ही नहीं होती, आत्मा सिर्फ पुरुषों में होती है, तो इस्त्रिय जो करे वो बेकार है, पुरुष जो करे वो ही अच्छा है, तो उनके यहां से यह कैलकुलेशन हमारे आ गया, कि इस्त्रि कुछ भी करे तो कामी का नहीं, तो अंग्रेजों का 200-200 साल जो राज चल गया, उसमें हम सब के दिमाग खतम हो गए, सोचना विचारना बंद हो गया, तो हमने भी वो ही मान लिया, मैं अब इसको बदलना चाहता हूँ, और मैं यह समझना चाहता हूँ, और समझाना चाहता हूँ, कि इस्त्रियां जो कर रही हैं, वो किसी डॉक्टर से कम नहीं है, बस अंतर इतना है, कि डॉक्टर को आफ फीस देकर उससे एडवाईज ले रहे हैं, हमारी दादी नानी फोकट में वोई एडवाईज दे रही है, धनिया खाओ, जीरा खाओ, और ये अजवाईन खाओ, आपके पेट की गैस खतम हो जाएगी, और ये साले तीन हजार साल से वैसे का वैसा ही है, अजवाईन खाओ तो गैस खतम होती ही है, कभी भी आप करके देख लो, आप में से किसी को भी बहुत गैस बनती हो पेट में, एसिडिटी की तकलीफ हो, आज से शुरू कर दो आप, खाना खाया, तो उसमें ध्यान रखो, अजवाईन ज़्यादा रहे, दाल में, सबजी में, वगरा वगरा, और अगर नहीं कर पा रहे हैं, तो खाना खतम करते ही, थोड़ी अजवाईन खा लो, अजवाईन ज़्यादा तकलीफ ना कर दे, उसका बैलेंस है काले नमक के साथ, तो थोड़ा अजवाईन और काला नमक मिला के, हर खाने के बाद खा के देख लो, तीन दिन में ना आपकी गैस बंद हो, तो आप जो कहो मैं हारने को तयार, ये गारंटी मैं नहीं दे रहा हूँ, ये गारंटी अजवाईन दे रही है, मेरी गारंटी नहीं है, अजवाईन के गारंटी है, तो वो कहते हैं बागवट जी कि पित्त को सम रखने के लिए हमारे रसोई में घी के बाद जो दूसरी चीज है वो है अजवाई अगर एक और बसाता है अपने स्वैंपाट घर में ऐसी ही एक बहुत अच्छी आउश्ड है उसका नाम है जीरा जैसे हलद है वैसे यह जीरा जीरा बहुत अच्छी आउश्ड है पित्त के जितने भी रोग हैं आपके शरील में यह सब जीरे से छीक हो जाए पित्त के रोग आप सब समस्ते हैं पेट में गैस बनना पेट में जलन होना खटीःटी गटा रहा जोजन पचल नहीं होना इंडाईजेशन वोमिटिंग आप बार बार और्फिविव ओना वॉमिटिंग संसेशन रोना नौसिया होना यह सब पित्त के रोग इन पित्त के रोगों की सबसे अच्छी जीरे को ले लीजे, आधा चम्मच, और आधा का पानी ले लीजे, उसमें मिला दीजे, पानी को खूब गरम कर लीजे, पानी को फिर खंडा कर लीजे, खंडा करके इस पानी को चाय की तरह से पी लीजे, और जो जीरा उसमें है, उसको चबा के खा लीजे, तो नियमित वोजन की जो अपच्छ है वो ठीक हो जाएगी वोमेटिंसेशन बिल्कुल ठीक हो जाएगा इनलाइजेशन बिल्कुल ठीक हो जाएगा यह सब बीमारी इत्त से संब्दध जितनी भी है जितको भी कहते हैं ना पित्त बिगड़ गया है उन सब को बोलिया जीरा खाए जेसी सब्सक्राइब करें और हां हमारा android डाउनलोड करना ना भूलें